The exam wire में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 2021 political science and international relations optional paper, राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध। 200 अंकों का ये सिंगल प्रश्न पत्र है, ठीक है। समय सीमा तीन घंटे है। जैसा कि आप जानते हैं अन्य राज्यों की पीसीएस परीक्षा में दो प्रश्न पत्र होते हैं, पेपर वन और पेपर टू, लेकिन हरियाणा में केवल सिंगल प्रश्न पत्र होता है 200 अंकों का, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसा था ये प्रश्न पत्र। दो खंडों में विभाजित है, प्रत्येक खंड में आठ प्रश्न हैं, बारह प्रश्नों के उत्तर लिखना है। क्वेश्चन नंबर वन और नाइन कंपलसरी है आपके लिए, ठीक है। इसके बाद देखते हैं सेक्शन ए से क्वेश्चन नंबर वन। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, मार्क्सवाद और उदारवाद की परिभाषा देनी है और दोनों के मध्य मुख्य अंतर को स्पष्ट करना है। बहुत ही आसान प्रश्न ये पूछा गया है, स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल क्वेश्चन है। मार्क्सवाद क्या है, उदारवाद क्या है और दोनों के मध्य अंतर को स्पष्ट कर देना है। इसके बाद इसी का बी है, विमर्शी लोकतंत्र क्या है, इसकी विशेषताओं का उल्लेख करना है और इसकी क्या सीमाएं बद्धताएं हैं। What is deliberate democracy, discuss its feature, what are its limitations. इसके बाद इसी का सी है, what is social justice, सामाजिक न्याय क्या है। रॉल्स के न्याय के सिद्धांत की आलोचना करनी है, discuss Rawls theory of justice. Very easy question है। फिलोसफी में भी, सोशियो पॉलिटिकल फिलोसफी में आप सामाजिक न्याय पढ़ते होंगे, वहाँ पर भी इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है। इसके बाद इसी का डी है, भारत में बहुदलीय गठबंधन सरकार की कार्य विधि और उनकी तत्कालीन गति प्रकृति के संक्षेप में वर्णन करना है आपको। इसके बाद इसी का ई है, मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निदेशक तत्वों के मध्य में अंतर को स्पष्ट करना है। Distinguish between fundamental rights and directive principle of state policy. तो इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, आसान प्रश्न है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सामाजिक लोकतंत्र के महत्व पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर के विचारों की अवधारणा का उल्लेख करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है, महिलाओं के अधिकारों पर जॉन एस मिल के विचारों की आलोचनात्मक व्याख्या करनी है। Critically evaluate John S Mill's view on women's right. Question number four है, भारत के भारत में चुनाव के परिचालन में चुनाव आयोग की भूमिका की पर्यालोचना करनी है। Discuss the role of election commission in the conduction of elections in India. इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, तुलनात्मक राजनीति के बदलते स्वरूप का वर्णन करना है। तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन के राजकीय अर्थशास्त्र उपागम को संक्षेप में आपको बताना है। Describe the changing nature of comparative politics, briefly explain the political economic approach to the study of comparative politics. चौदह अंकों का ये प्रश्न है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, discuss the role of regional political parties in India. Bharat में क्षेत्रीय राजनीतिक दलों की भूमिका पर आलोचनात्मक आलोचना लिखनी है आपको। ये भी चौदह अंकों का प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, लोकतंत्र में दबाव समूहों द्वारा निभाई जाने वाली भूमिका का समालोचनात्मक परीक्षण करना है, उपयुक्त उदाहरण भी आपको देना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, to what extent has grass root democracy been ensured in India following the adoption of the 73rd Constitution Amendment Act. तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम को अपनाने के बाद भारत में जमीनी स्तर पर लोकतंत्र किस हद तक सुनिश्चित हुआ है। इसके बाद सेक्शन बी से क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। A B C D E पांच पार्ट में ये क्वेश्चन नंबर नाइन विभाजित है। राजनीतिक राजनीतिक तंत्र का वर्गीकरण तुलनात्मक राजनीति को समझने का एक महत्वपूर्ण उपकरण प्रदान करता है, मूल्यांकन करना है। The classification of political system provides an important tool for understanding comparative politics, evaluate. इसी का बी है, डिफाइन कैपिटलिज्म, पूंजीवाद को पूंजीवाद की परिभाषा लिखनी है। Do you agree the globalization in the effect of modern capitalism, elucidate. क्या आप सहमत हैं कि वैश्वीकरण आधुनिक पूंजीवाद का एक नया चेहरा है? वर्णनात्मक उत्तर लिखना है आपको। और सी है, भारत अमेरिकी नागरिक परमाणु सहयोग समझौते के प्रमुख भाग का संक्षिप्त में वर्णन करना है। Discuss briefly the salient parts of Indo US civil nuclear cooperation agreement. इसके बाद इसी का ई देखते हैं, सॉरी डी है, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में शक्ति संतुलन को बनाए रखने के कौन से उपकरण हैं? What are the instruments by which balance of power is maintain in international relations. E है, एक क्षेत्रीय संगठन के रूप में यूरोपीय संघ की कौन कौन सी कमजोरियां हैं? What are the weaknesses of the European Union as a regional organisation. Question number ten है, सार्क की उत्पत्ति, भूमिका और सफलता पर आलोचनात्मक तथ्य देना है। Discuss the origin, role and success of SAARC. ठीक है, सो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन आप पढ़ते हैं तो सार्क के बारे में आसानी से लिख सकते हैं। चौदह अंकों का प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत अमेरिकी सामरिक भागीदारी का विश्लेषण करना है और इसके अभिकरण और विचलन या छितराव का द्विपक्षीय दृष्टिकोण से वैश्विक मामलों को प्रभावित करने वाले तथ्यों को निरूपित करना है। Analyse Indo US strategic partnership and discuss the convergence and divergence in the in their bilateral approaches in dealing with the world affairs. fourteen marks का ये भी क्वेश्चन है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इंडो एशियान सहयोगिता का विश्लेषण करें तथा इससे द्विपक्षीय व्यापार में तेजी और बढ़ोतरी होने की संभावना का परीक्षण करना है। Analyse Indian India ASEAN cooperation and examine the prospects for an intensification of bilateral trade. fourteen marks का ये भी क्वेश्चन है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे, कूटनीति और विदेश नीति में अंतर को स्पष्ट करना है। Distinguish between diplomacy and foreign policy and analyse India's emerging foreign policy orientations in its extended neighbourhood. Bharat के विस्तारित पड़ोस में इसकी उदीयमान विदेश नीति अभिविन्यास का विश्लेषण करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, उदीयमान रणनीतिक गठबंधन को दृष्टिगत रखते हुए भारत जापान अमेरिका के समझौते पर एक आलोचनात्मक प्रबंध लिखें।
तथा इससे चीन की विदेश नीति पर क्या प्रभाव पड़ता है, स्पष्ट करना है आपको। क्वेश्चन नंबर 15 है, भारत की विदेश व्यापार नीति को पुनर्निर्मित करने की एक विस्तारित व्याख्या आपको देनी है। Critically discuss about the need of revamp of India's foreign trade policy. 14 marks का ये भी है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 है, नई वैश्विक व्यवस्थाएं भारत के लिए स्वयं को एक उभरती शक्ति के रूप में अपनी उपस्थिति महसूस कराने हेतु एक चुनौती के रूप में उभरी हैं, आलोचना करनी है। The new global order puts India into a challenge to make its presence felt like an emerging power, discuss करना है। तो ये थे PSIR के 16 क्वेश्चन, 200 मार्क्स का ये प्रश्न पत्र था। प्रश्न पत्र का लेवल कैसा था, यदि आपका ऑप्शनल पेपर PSR है तो आप जानते होंगे, इजी है, मॉडरेट है या फिर टफ है। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।